हम अराउंड 10 से 12 बायसेस आज डिस्कस करेंगे। ये बायसेस जब आपको समझ आ जाते हैं ना, और कुछ लोग इसका गलत इस्तेमाल भी करते हैं,
हम्म। अगर आप किसी भी चीज को स्टोरी बना के समझाते हो, आप उसको अपने फेवर में भी रख सकते हो, आप उसको अपने अगेंस्ट में भी रख सकते हो।
राइट, ऐसे रिस्क लेने पे मजबूर करता है जिसे हमें लगता है कि बॉस इससे ना सीधा मेरा एक का दस होने वाला है। Hello friends, welcome to Success Ki Pathshala. Friends, बहुत सालों से मैं ना बहुत सारी रीडिंग कर रहा हूँ और जो मेरी लाइफ चेंजिंग रीडिंग थी वो एक बुक थी थिंकिंग फास्ट थिंकिंग स्लो। इसी से रिलेटेड और भी कई Cognitive biases से रिलेटेड बुक्स पढ़ी। अब आप कहेंगे ये कॉग्निटिव बायस क्या है? कॉग्निटिव बायस या बायसेस या ह्यूरिस्टिक्स भी बोलते हैं, ये वो प्रॉब्लम्स हैं जो हमारे साथ हैं लेकिन हमें पता नहीं चलता। ये वो ब्लाइंड स्पॉट्स हैं जो हमारे नेचर में, हमारी साइकोलॉजी में छुपे होते हैं और हमें ग्रो करने से रोकते हैं, राइट। ये बायसेस वो पक्षपात है, वो अनदेखी हमारी गलतियाँ हैं जो हम समझ नहीं पाते। तो आज का वीडियो दोस्तों हम इसी पे डेडिकेट करेंगे ऑन Understanding Biases. और ये बायसेस हम ट्राई करेंगे, ये बायसेस हमें हमारे लाइफ के वेरियस एस्पेक्ट्स में, अ, इम्पैक्ट करते हैं, बट हम ट्राई करेंगे इसको रिलेट करने का investing से, क्योंकि वो एक ऐसी चीज़ है जो हम सबको इम्पैक्ट करती है। तो एक बार फिर से आपका स्वागत है और मैं स्वागत करता हूं मेरे दोस्त puneet gupta जो मेरे साथ है। So Puneet,
Thanks, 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 Vineet. And uh, I guess bias means uh, it's more of a uh, concurrent habit which keeps on going with you, which on the hindsight it's more of like आपकी habit है but आपको पता नहीं चलता, आपको समझ नहीं आता. This is what are we talking about?
Absolutely absolutely. और जब हम एक एक करके बायसेस में जाएंगे, हम हर बायस का एक नाम है और वो बायस का पहले नाम बताएंगे, उसके एग्जाम्पल्स देंगे, तो मुझे लग रहा है सबको धीरे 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 एब्सोल्युटली क्लियर हो जाएगा मैं क्या बात कर रहा हूँ। तो एक और बता दूं, जब हम Cognitive biases की बात कर रहे हैं दोस्तों, तो अगर आपको उसके विषय में पता हो तो उसे आप अपने फेवर में यूज़ कर सकते हैं, और अगर नहीं पता हो तो पूरी दुनिया आपके अगेंस्ट में इसको वर्क कराएगी। तो ये समझ के चलें, आज इसे you have to get it as your weapon, आप इसे अपने को बचाने के लिए यूज़ करिएगा, ठीक है।
I agree.
बहुत पावरफुल है वैसे पुनीत, ये बायसेस जब आपको समझ आ जाते हैं ना, और कुछ लोग इसका गलत इस्तेमाल भी करते हैं, अपने देखेंगे बहुत मज़ा आने वाला है आज के वीडियो में, Right.
Mm-hmm. I'm sure.
तो हम अराउंड 10 से 12 बायसेस आज डिस्कस करेंगे। अ, आप तैयार हैं ना? काफ़ी समय लगने वाला है आज।
<laughs> Completely prepared and waiting for so much of fun.
Correct. So first bias is called self-serving bias.
Mm-hmm.
As the word suggest self serving, इसका मतलब हुआ कि क्या होता है ना, आप वो चीज़ें बोलते हो, सोचते हो जो आपके लिए आपको सही लगती है।
Sure.
अब देखो, आपने एक शेयर पिक किया और वो जम के चल गया, ठीक है। आप कहोगे मेरी स्किल सेट थी स्टॉक पिकिंग के अंदर, मैं ना कमाल के शेयर ढूंढता हूँ और जो भी अच्छा होता है लाइफ में वो आप कहते हो मेरी वजह से हुआ, और जो गलत होता है वो लक की वजह से आप उसे ब्लेम करते हो। ये है self-serving bias. इस बायस की वजह से हम जब हम ये नहीं समझ पाते कि कुछ चला तो क्यों चला, कुछ नहीं चला तो क्यों नहीं चला, राइट।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम सही एनालिसिस नहीं कर पाते। इस बायस की वजह से हम गलत राह पे फंस जाते हैं और हम उसी जिस फ्रेमवर्क में मैंने पहला स्टॉक खरीदा उसी की वजह से दूसरा भी खरीदता हूँ, पहला चल गया लक की वजह से, शायद दूसरा ना चले, राइट। तो इसमें हम फंस जाते हैं और वहाँ हमारे लॉसेस होते हैं। तो ये हो गया self-serving bias. इस पे आप कुछ बताओ।
आपको याद होगा विनीत, हमने लून शॉट बुक रिव्यू किया था, उसमें हमने स्पेसिफिकली डिसीजन बात किया था कि आउटकम बेस्ड डिसीजन होने चाहिए या फिर रिसर्च बेस्ड होने चाहिए या डाटा बेस्ड होने चाहिए।
यस, यस, एब्सोल्युटली। हम्म,
So what is the difference between both of them?
Yes,
अगर आउटकम आपके फेवर में आया, जरूरी नहीं है तो भी वो डिसीजन सही है। आउटकम से डिसीजन के सही और होने का कोई तात्पर्य नहीं है, कोई रेलिवेंसी नहीं है, कोई रिलेशन नहीं है।
करेक्ट।
सो, आपका डिसीजन सही है नहीं है विल डिपेंड करेगा डाटा के ऊपर, विल डिपेंड करेगा एक्यूरेसी के ऊपर, विल डिपेंड करेगा कि what exactly your thought process is, correct.
हम्म, हम्म, सही बात है।
You can't depend on कि मैंने जो चीज करी अगर वो सही हो गई तो मेरी थी तो मैं उसको दोबारा भी कर सकता हूं।
हम्म, सही बात है।
There could be a luck portion into it कि आपका जो सही हुआ वो प्रोबेबली सही था नहीं बट हो गया।
हम्म, राइट। समय के वजह से, काल के वजह से, किसी भी वजह से वो सही पड़ गया, आप उसे ही अगर रीज़न बना के आगे करने लगोगे तो शायद नेक्स्ट टाइम गलत हो जाओगे।
करेक्ट,
ये तो है। अ, इसमें क्या होता है ना, बहुत बार हम, अ, वो कहते हैं ना कि, अ, जो जीता वही सिकंदर। <laughs> ये फैलेसी का नाम वो होना चाहिए कि जो जीता वो सिकंदर फैलेसी।
करेक्ट।
रीज़न बीइंग है कि हम जो जीतता है ना उसे ही सारा श्रेय दे देते हैं। अब जीतना यहाँ क्या है, मेरी कोई, मैंने कोई स्टॉक पिक किया वो चल गया, ये जीत है, सही है, ये जीत है, लेकिन इसके कारण को एनालाइज करना बहुत ज़रूरी है। अगर इसमें आपका कोई श्रेय ही नहीं है, आपने कुछ ही नहीं किया उसमें, किसी ने टिप दी आपने ले लिया और आपको लगने लगा अरे यार इसने अच्छी टिप दी, नेक्स्ट आप उस पर डिपेंडेंट होने लग गए, तो बस कुछ ना कुछ गड़बड़ है यहाँ पे।
So the important is right now is whatever you are doing, you just need to jot down the data points onto it. Mm. We need to analyze it afterwards, whether those are right matrices or not, whether that is working out or not, whether do you want to replicate those things or not, mm. क्योंकि हो तो कुछ भी सकता है।
मतलब don't only analyse your losses और your, uh, you know हार जो रहे हैं आप, आपको अपने सक्सेसेस को भी एनालाइज करना है।
Correct? जीत को भी एनालाइज करना है। करेक्ट, करेक्ट, करेक्ट पॉइंट, परफेक्ट।
तो ये है self-serving bias.
तो, uh, moving on to the second, uh, biases, the second bias is, is overconfidence bias.
Correct,
As the name suggests, uh, uh, आप जो भी फील्ड में आपकी थोड़ी सी expertise होती है, you tend to take decisions based on that expertise, correct?
Correct,
So there are lot many data points, there are lot many things which are not available, which you don't know. Probably you are articulating based on your expertise, your, uh, uh, favoritism probably, or your knowledge.
correct,
So हमें कोई भी डिसीजन लेते हुए ये नहीं सोचना है कि ये तो मेरे बाएं हाथ का खेल है, करेक्ट, ये तो मुझे पता ही है, ये तो ऐसा ही होता है।
सही बात है। हम्म, Correct,
There could be varied combinations, there could be varied reasons कि वो चीज वैसे ना हो जैसे आज तक होते आई है।
hmm, एब्सोल्युटली। जो कहते हैं ना कि कॉन्फिडेंस और ओवर कॉन्फिडेंस में एक बहुत थिन लाइन है, ठीक है, और आप हर बार उसे तब क्रॉस करते हो जब आपको लगने लगता है कि आपके स्किल्स के वजह से ही आप हमेशा सक्सेसफुल हुए हो।
करेक्ट, करेक्ट,
तो आपको हमेशा ध्यान रखना है, एनालिसिस मोड में रहना है, ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना है। शेयर बाजार की स्पेसिफिकली बात करें ना, तो लोग दो तीन चीज़ें करते हैं इस बायस से रिलेटेड।
हम्म,
एक है टाइमिंग पकड़ने की कोशिश।
सही बात है,
बहुत बड़े-बड़े लोगों ने कहा है कि आप शेयर बाजार को टाइम नहीं कर सकते। मैं कहता हूं आप करने की कोशिश करें, उसके पर-, प्रति स्टडी भी करें, पर ये ना मान लें कि आप कर ही लेते हैं।
सही बात है। एक सेइंग भी है दोस्तों, only fools can buy at the bottom and sell at the top.
Absolutely, because see it's not, आपने कर लिया तो ये आपका लक था।
Sure,
कोई नहीं जानता कि शेयर बाजार में बॉटम कब होना है और टॉप कब होना है, राइट?
करेक्ट,
आप उसे कैच करने की कोशिश कर रहे हो तो आप नुकसान में ही रहोगे, लेकिन लोग ये करते हैं।
करेक्ट,
सिमिलरली आपको लगता है कि मैंने कुछ कर लिया है तो वो मेरे कंट्रोल में है।
करेक्ट,
देखिए दोस्तों, there will always be surprises, be prepared for it. Covid जब आया पूरी दुनिया लग गई, किसी के हाथ में कुछ भी नहीं था। हमारे हाथ में ना पुनीत बहुत कम कंट्रोल है लाइफ का। हमें लगता है हम अपनी लाइफ कंट्रोल करते हैं, हमारे इन्वेस्टमेंट्स कंट्रोल करते हैं।
श्योर,
इस, इस हम्बलनेस के साथ जिए कि कंट्रोल में नहीं है आपके, आप अपने प्रयास कर रहे हैं। ओवर कॉन्फिडेंस में क्या होता है ना, आपको लगता है मैंने जो इन्वेस्टमेंट किया है वो तो होगा ही, और इसे एक और कहते हैं डिजायरेबिलिटी बायस।
करेक्ट.
इसका मतलब है सिंस मैं चाहता हूं ये शेयर चले तो शेयर चलेगा, ठीक है। इसमें कुछ हम्बल लोग होते हैं जो भगवान से प्रार्थना करते हैं, प्रभु मैंने ये H D F C bank खरीदा, इसको चला दो, ठीक है। तो जस्ट एग्जाम्पल के लिए, और कोई भी शेयर हो सकता है, चलेगा, वो अपने काबिलियत से चलेगा, बट सिंस आप चाहते हैं उसी समय चल जाए, ऐसा कोई भी जरूरत नहीं है,
जब आपने लिया है तब चल जाए, जब आपने बेचा है तब रुक जाए, ऐसा हो नहीं सकता।
कोई जरूरी नहीं है। एब्सोल्युटली।
करेक्ट,
तो यहाँ क्या है ना, ओवर कॉन्फिडेंस बायस आती है, क्योंकि मैंने ले लिया अब सब कुछ, पूरी कायनात मेरे लिए वर्क करेगी, ऐसा नहीं होता। इस बायस से बाहर निकलें। <laughs> So that is overconfidence bias, ठीक है।
correct,
Let's go to the third bias, which is, आपने बहुत बार सुना होगा, herd mentality.
Herd mentality, और इसे हम बैंड वैगन इफेक्ट भी बोलते हैं। इसका मतलब हुआ कि एक डब्बे के पीछे सारे डब्बे चले जा रहे हैं, या भेड़ चाल चलना, Herd mentality, कि सब कर रहे हैं इसलिए मैं भी कर रहा हूँ, Right?
Correct.
और ये ना पुनीत, शेयर बाजार में तो भर भर के यही होता है, हर जगह होता है। फैशन में आप देख लो, ठीक है, सब चीज़ों में। जब हम पढ़ाई कर रहे थे तो कोई अगर सीए कर रहा है क्लास में तो आप भी सीए करने लग रहे हो, ये हर जगह होता है और इसे ब्रेक करना बहुत ज़रूरी है। और इसमें ना एक और चीज़ बताता हूँ, क्या होता है कभी-कभी ना इंसान को अंदर से पता होता है कि शायद ये मुझे नहीं करना है, ये गलत है, लेकिन सिंस सब कर रहे हैं ना तो ये फील आती है कि बस सब कर रहे हैं तो शायद इतने लोग तो गलत नहीं होंगे, तो मुझे वही राह ले लेनी चाहिए।
Hmm.
बहुत डिफिकल्ट है इतना करेज निकाल पाना कि ये कह दें कि बॉस सब सारी खुदाई एक तरफ, मैं एक तरफ, राइट? ये बहुत डिफिकल्ट है।
बट इसका एक स्पिल स्प्लिट साइड भी है विनीत। अगर probably everyone is saying the same thing, you just can't for the sake of doing कि मुझे अलग ही जाना है, आप अलग करना शुरू कर दोगे।
hmm
You need to be reasonably sure about it कि whatever your thesis are, you should be confident about it.
absolutely hmm hmm
Correct?
Absolutely.
तो ऐसा नहीं है बाय डिफॉल्ट, मैंने बहुत सारे लोगों को सुना है कि दस लोग कह रहे हैं कि ये करना चाहिए तो मैं तो उल्टा ही करूंगा। It's it's not like it's it's always wise.
I think वो भी एक बायस है। बायस क्या है? लाइफ में किसी भी एक्सट्रीम की तरफ जाना भी एक बायस है, Right?
Correct.
तो उस तरफ तो जाना ही नहीं है हमें ना, हमेशा मिडिल पाथ ले, रीजनेबल होना है और बैलेंस्ड लाइफ जीनी।
रीजनेबल होना है। करेक्ट।
Herd mentality की बात करूँ ना, तो मैं जो कहना चाह रहा था वो ये है कि हम ना सिर्फ इस सब कर रहे हैं इसलिए सही होगा, ये ना एक बहुत ओवर सिंप्लीफिकेशन है।
करेक्ट।
कभी भी ना ग्रुप्स ने बहुत कुछ सही किया हो ऐसे जरूरी नहीं है, क्योंकि आपके पर्सनल वॉइसेस किल हो जाते हैं और जो majority वॉइस है वो विन करती है, जो लाउड है वो विन करते हैं, ठीक है?
जरूरी नहीं है।
तो आपको समझना है आप किस पे कॉन्फिडेंट है। अगर सब जो बोल रहे हैं उस पर आप भी कॉन्फिडेंट है तो there is no problem, right?
Correct.
But अगर आप कॉन्फिडेंट नहीं है, आप Herd mentality मत करो, ओवर सिंप्लीफिकेशन मत करो, ठीक है, और भेड़ चाल मत चलो, आगे बढ़ो, देखो अपना राह, जैसे होता है ना, अपनी राह खुद बनानी पड़ेगी और वो राह कभी-कभी उल्टी भी हो सकती है, लेकिन हमेशा उल्टी हो ऐसा जरूरी नहीं है।
Correct, correct.
Correct.
Perfect. So we are done with three. The fourth one is uh, framing uh, cognitive bias. As again the name suggests, uh, it's more about uh, uh, आप एक नरेटिव uh, अगर आपको कोई समझाए, मतलब आप ऐसे सोचिए, I was looking at one video, अगर मुझे आपको कोई चीज़ सेल करनी है तो मैं कई बार आपको बहुत ही नेगेटिव चीज़ करके भी सेल कर सकता हूँ।
हम्म हम्म हम्म
Correct? So I was watching one TED video, उसमें the guy was started telling benefits of cigarette.
Okay.
Correct? कि आपको लगता है सिगरेट पीने से बहुत सारे लोगों की डेथ हो जाती है, अगर मैं आपको बोलूं कि वो death is very small percentage, उससे ज़्यादा डेथ फीवर से हो जाती है।
हम्म
करेक्ट? इनफैक्ट ऐसी कोई स्टडी नहीं है कि आप सिगरेट पियोगे तो आपकी हेल्थ नीचे हो जाएगी या आपकी उम्र कम हो जाएगी। This is more of this. In fact आपको ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अपना स्ट्रेस को रिलीव करने के लिए। And after a span of two minutes people started believing him कि नहीं बॉस बात तो ठीक कह रहा है, क्या ही बुराई है, हम, हम, हम दिल्ली जैसे सिटी में रहते भी तो हैं, जब वहां रह सकते हैं तो एक सिगरेट भी ले सकते हैं, एक स्मोक भी कर सकते हैं।
हम्म।
तो it's all about the narrative. I am not saying कि सिगरेट पीना is right, correct, smoking is injurious, no doubts about it, but it's more about अगर आप किसी भी चीज को स्टोरी बना के समझाते हो, आप उसको अपने फेवर में भी रख सकते हो, आप उसको अपने अगेंस्ट में भी रख सकते हो।
Absolutely, absolutely. Right.
It's up to the listener.
एकदम। और कभी-कभी हम खुद को भी धोखा देते हैं, नॉट ओनली लिसनर। क्या होता है ना, हम कैसे फ्रेम करते हैं एक, एक प्रॉब्लम को। जैसे मान लीजिए, मैं, मैंने बहुत बार देखा है कुछ लोग पढ़ाई में अच्छे नहीं होते, तो वो क्या करते हैं कि इसको ऐसे फ्रेम करते हैं एक पॉइंट के बाद में कि मुकेश अंबानी ने भी पढ़ाई नहीं की, उन्हें पता नहीं पढ़ाई की नहीं की, वो कहेंगे धीरू भाई अंबानी भी तो कॉलेज नहीं गए थे, वो कॉलेज ड्रॉप आउट है, ये कॉलेज ड्रॉप आउट है।
सही बात, सही बात, सही बात।
तो ये फ्रेम करके वो खुद को ये प्रूव करना चाह रहे हैं कि एजुकेशन इंपॉर्टेंट नहीं है। कभी भी कोई एडुकेटेड आदमी इस सेंटेंस के इस तरीके से बात नहीं करता। वो ये रिकॉग्नाइज करता है कि आपके सक्सेस में education can be one piece, it's not the whole and sole, right? अगर एजुकेशन बिना भी आप सक्सेसफुल हो सकते हो, लेकिन वो ये नहीं कहेगा। अब देखिए फ्रेमिंग का डिफरेंस, धीरू भाई अंबानी भी तो नहीं गए, वो भी तो नहीं गए, ये नहीं। अब पॉइंट ये है, आप ये नहीं फ्रेम कर रहे कि देखो ये इतने सारे सक्सेसफुल लोग, अ, हार्वर्ड गए या हार्वर्ड से निकलना वाले 90% लोग सक्सेसफुल होते हैं, क्योंकि वो फ्रेमिंग के वजह से सामने वाले का या खुद का perception आप क्रिएट करते हो।
So point is exceptions will always be there.
Correct.
उन एक्सेप्शंस को डाटा पॉइंट बना के अपनी स्टोरी को इंप्लीमेंट कर देना या उस पर बिलीव कर देना probably is not the right theory.
एक और बात याद आई आपकी इससे, अ, इंडिया के अंदर एक वर्ड बहुत चलता है, जुमलेबाजी। सुना होगा आपने, जुमलेबाजी। अ, तो ये प्रोपोगंडा भी जिसे कहते हैं। अब प्रोपोगंडा या जुमलेबाजी कैसे होती है? आप किसी चीज़ को गलत समझते हैं, मैं उसे ऐसे पेश करता हूं कि देखो मैंने दुनिया बदल दी, ठीक है। जो चीज़ आपको नहीं पेश करनी है मैं उसे चुपचाप से हटा लेता हूं और जो अच्छे पॉइंट्स है खाली वो दिखाता हूं और खुद का प्रचार करता हूं, राइट।
Correct, correct, correct,
तो इंडिया में ये ही चल रहा है कुछ लोगों के हिसाब से, जुमलेबाजी चल रही है, शायद इतनी पॉजिटिविटी नहीं है, पॉजिटिविटी क्रिएट की जा रही है। ये कैसे होता है? ये होता है फ्रेमिंग से, कि आप चीज़ों को कैसे फ्रेम कर रहे हो, राइट।
करेक्ट.
एक जन कह सकता है कि हमारे पास सिर्फ इंडिया के अंदर लेट्स से 200 एयरपोर्ट ही हैं, एक एग्जांपल दे रहा हूँ। कोई कहेगा कि 2010 में सिर्फ 70 ही एयरपोर्ट थे, आज हम 200 एयरपोर्ट पे पहुंच गए। अब देखिए ये फ्रेमिंग का चेंज जो है, इसकी वजह से पूरी स्टोरी चेंज हो जाती है, पूरा, अ, अ, जो नैरेटिव है वो चेंज हो जाता है।
सही बात है, सही बात है। Relative thing, you can compare Y on Y, you can compare with the developed economies, you can compare with A, you can compare, it's, it's totally depends upon the narrative, correct? So that's the point दोस्तों कि इसके अंदर एक नैरेटिव बना के हमें समझाया जाता है, उस नैरेटिव को हम बिना जांच पड़ताल किए बिलीव कर लेते हैं, अपना एक्शन ले लेते हैं। सो कभी भी कोई भी नैरेटिव के ऊपर आंख बंद करके विश्वास नहीं करना है। If you really believe, if you feel like, मतलब hear the other part of the story as well, look at the other side of the coin as well.
Correct, yes,
If you still believe in it, then take a decision.
Absolutely, absolutely. मतलब, अ, किसी ने कहा था कि श्रोता बनो, भक्त मत बनो, ठीक है? तो आपको सब साइड समझने पड़ेंगे, बिकॉज आप भक्त बनोगे ना तो आप ऐसी फ्रेमिंग सुन रहे हो जो सिर्फ एक पक्ष के, मैं ये नहीं कह रहा कि आप एक पक्ष में नहीं जा सकते, बट दोनों तरफ देख के उस फ्रेमिंग बायस को तोड़ने की कोशिश करो। और ये सबसे इंपॉर्टेंट है इन्वेस्टमेंट्स के केस में, क्योंकि आप जब इन्वेस्टमेंट कर रहे हो ना तो एक वही स्टोरी सुनाई जाएगी आपको, कहीं कहीं पढ़ के आपको एक स्टोरी समझ में आएगी, लेकिन आप ये खोजने की कोशिश करो, और ये मैंने वॉरेन बफे से भी देखा है, वो है ना रीजन खोजने की कोशिश करते हैं कि क्यों ना इन्वेस्ट किया जाए पर्टिकुलर स्टॉक में, क्योंकि आप जब उस तरीके से सोचने की कोशिश करते हो तब जाके आपको पता चलता है इसमें ये ये, ये रेड फ्लैग्स भी हैं। तो वो हो गया framing cognitive bias.
Perfect. And what's the next one?
The next one is the fifth one is anchoring bias, right? ये बहुत इंटरेस्टिंग है, राइट? इसमें हम ये बेसिकली कहते हैं कि हमारे पास ना कुछ डेटा पॉइंट्स होते हैं, अगर हम उनको रेफरेंस लेके या उनको पहले एंकर करके बात करते हैं ना तो आगे आने वाले डेटा पॉइंट्स हमेशा हम उसके रिलेशन में देखते हैं, राइट? एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ कि आ, मैं आपको पूछता हूँ कि आपकी आपकी टी शर्ट का क्या कॉस्ट है, ठीक है? और आप कहते हैं कि मेरी टी शर्ट का कॉस्ट है पंद्रह सौ रुपये। अब आपके बगल में एक और बंधु बैठा है, उससे मैं पूछ रहा हूँ तुम्हारी टी शर्ट का क्या कॉस्ट है, और वो कहता है मेरी टी शर्ट का कॉस्ट है सात सौ रुपये, राइट? तो अब क्या दिमाग में आएगा कि आपने महंगी टी शर्ट पहन रखी है, उसने सस्ती टी शर्ट पहन रखी है, मेरा एंकर पॉइंट बन गया पंद्रह सौ, राइट?
Correct.
अब कोई भी पंद्रह सौ से नीचे की कोई बात करेगा ना तो मुझे लगेगा ये सस्ता है, मैं आपको शायद आप महंगे कपड़े पहनते हैं ऐसा मेरे विचार आएगा।
करेक्ट.
ये कहाँ से आया? क्योंकि पंद्रह सौ मेरा एंकर पॉइंट बन गया।
Correct.
यही मुझे अगर पहला ही क्वेश्चन मुझे सुनने को मिलता मेरी टी शर्ट सौ रुपए की है, पॉसिबल सौ रुपए की टी शर्ट है, और सामने वाला बोलता सात सौ रुपए की मेरी टी शर्ट है, तो मेरा पहला डेटा पॉइंट मेरे दूसरे डेटा पॉइंट और मेरे मेंटल फैकल्टीज को इन्फ्लुएंस करता है।
करेक्ट.
तो लोग क्या करते हैं एंकरिंग करने के लिए पहले ऐसे डेटा पॉइंट देते हैं जिससे आपका एक फ्रेम ऑफ माइंड बन जाए। अब आप बाकी आने वाली सारी इंफॉर्मेशन को उसी फ्रेम ऑफ माइंड, चाहे नेगेटिव हो चाहे पॉजिटिव हो, उसी फ्रेम ऑफ माइंड में देखेंगे।
करेक्ट.
तो ये शेयर बाजार के केस में भी होता है, investing के केस में भी होता है।
Correct.
तो this is called anchoring bias.
Correct. So इसमें एक सेइंग भी होती है ना Vineet, everything looks yellow to a jaundiced eye. तो सावन के अंधे को हरा ही हरा नजर आता है। So once you create a thought process around it, it's more of a, आपने एक बार मान लिया कि this is what it is, अब जो भी इंफॉर्मेशन आएगी आप कहीं ना कहीं उसको उसी से रिलेट करके कलर करने की कोशिश करोगे।
Yes. Hmm hmm correct, absolutely.
Correct? Awesome, awesome, perfect.
So this is anchoring bias.
Then the next bias is more of a confirmation bias. So confirmation का मतलब क्या होता है? मैंने कोई भी डिसीजन लिया, अब मैं चाह के अपने आसपास वाले लोगों को उसकी स्टोरी बना के कोशिश कर रहा हूं उसके खिलाफ, उसके आसपास कॉग्निटिव बायस लेके कि आप बता दो सही है ना, ये मैंने कुछ गलत तो नहीं किया।
Hmm correct.
करेक्ट? तो जो भी आपने डिसीजन लिया उसको अपने आप को और अपने आसपास वाले लोगों को प्रूव करने की कोशिश करना, is the confirmation bias, correct?
Hmm
Probably you yourself are not sure. अगर आप चार लोगों को से जाके डिस्कशन कर रहे हो ये वाली बात का कि मैंने सही किया ना, मैंने सही किया ना, that shows itself कि कहीं ना कहीं तो something is black in the whole ecosystem, correct?
Absolutely Absolutely. इसको देखने का एक और तरीका है पुनीत, confirmation bias. जब हम जितना भी सब्सिक्वेंट डेटा कलेक्ट करते हैं वो अपने प्री डिसाइडेड थॉट को मतलब और सॉलिड करने के लिए करते हैं, तो हमने decision ले लिया, ठीक है।
Correct, correct,
एग्जाम्पल देता हूँ कि मुझे let's say ITC stock में इन्वेस्ट करना है, ये डिसीजन मैंने पहले लिया और मैं अब रिसर्च बाद में करूंगा। इससे, और टिपिकली ऐसा ही होता है दोस्तों, क्या होता है, हम एक स्टॉक डिसाइड कर लेते हैं, अब हम रिसर्च करते हैं और हम हमारी जो एक, एक बायस की वजह से हमने जो डिसीजन ले लिया था हम उसको सॉलिडिफाई करने की कोशिश करते हैं। ये इंटरव्यूज में भी होता है, जब हम एक बार किसी को सिलेक्ट कर चुके होते हैं ना, फिर हम डेटा पॉइंट खोजते हैं कि ये एकदम परफेक्ट कैंडिडेट है। ये स्टॉक सिलेक्शन में भी होता है, एक बार आपने ले लिया फिर आप देखोगे उसकी कितनी अच्छी ग्रोथ चल रही है, क्या चल रही है। हर बार ना हम नेगेटिव चीज़ों को फिर इग्नोर करना चालू कर देते हैं। क्यों? क्योंकि हमको confirmation bias है। Every time we just want to confirm the positive decision we have taken, we don't want to see the negative side of it.
correct,
ये पार्टनर सिलेक्शन में भी होता है, ठीक है। आप किसी के वो होता है ना कि मुझे तुम्हारी कोई खामी नहीं नजर आती, वो क्या है? कंफर्मेशन। मैंने तुम्हें चूज कर लिया है ना, अब मैं तुम्हें खामी नहीं देख सकता। और फिर क्या होता है, धीरे धीरे खामियां तो है ही हर इंसान में, और आप बता नहीं पाते हो, तो फिर वो confirmation bias सॉलिड होता जाता है और एक पॉइंट पे वो नेगेटिव होता जाता है।
correct,
तो ये बायसेस से हमें बचना है। अब नेक्स्ट बायस पे आते हैं, which is called loss aversion.
correct.
दोस्तों, एक loss aversion से मैं आपको सवाल पूछता हूं, अगर आपको कोई कहे कि सौ रुपये आपके पॉकेट से निकालो और उसे आग लगा दो, बहुत दर्द होने वाला है दोस्तों, मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, शायद हम कर भी ना पाए। सौ रुपये, ठीक है। यही आप देखोगे कि ये जो पैसे की वैल्यू है, ये अब आप सोचो कि आपके पास एक लाख या एक करोड़ रुपया का पोर्टफोलियो है, उस एक करोड़ के पोर्टफोलियो पे रोज एक लाख डेढ़ लाख ऊपर नीचे हो जाता है, ठीक है। एक लाख डेढ़ लाख नीचे हो गया, आपने सौदा काटा, आपको लॉस बुक करना पड़ गया, एक लाख रुपए का लॉस बुक करना पड़ गया। वैसे ही वो सौ रुपए जलाने के जैसे लॉस बुक करना is very painful, जैसे सौ रुपए जलाना बहुत पेनफुल था। इसको दूसरे तरीके से समझें तो सौ रुपए की प्रॉफिट आपको उतना खुशी नहीं दे रही है जितना सौ रुपए का लॉस आपको दुख दे रहा है। इसको कहते हैं loss aversion. आप लॉस को अवॉइड करना चाहते हो किसी भी हालत में, और ये भी एक फैलेसी है।
एक्चुअली प्रैक्टिकली आप देखो ना तो सौ रुपये का लॉस और सौ रुपये की प्रॉफिट आपको दोनों साइड में इक्वल, या तो इक्वल फ़ायदा दे, सौ रुपये का जो प्रॉफिट हो रहा है उसमें उतना ही मज़ा आना चाहिए जितना सौ रुपये में लॉस में आना चाहिए। बट लॉस ना बहुत हेवी लगता है इंसान को और आदमी लॉस नहीं सह पाता, प्रॉफिट में इतना मज़ा नहीं आता, ठीक है। तो इसकी वजह से क्या होता है, मानो आपने कोई शेयर खरीदा और आपने सोचा था कि मैं सौ पे खरीदता हूँ, नाइन्टी फाइव आया तो मेरा स्टॉप लॉस होगा, मैं निकल जाऊँगा। लेकिन स्टॉप लॉस लोग यूज़ नहीं कर पाते क्योंकि उसका मतलब होता है लॉस को बुक कर लेना, मतलब सह लेना उस लॉस को।
सही बात है।
लेकिन लोग सोचते हैं वापस ऊपर आ जाएगा, वापस ऊपर आ जाएगा, और यही जब एक सौ पाँच रुपये चला जाता है तो उसे काट लेते हैं, मतलब उसे सेल कर देते हैं। सेल करने का मतलब क्या हुआ कि प्रॉफिट ना मुझे पाँच रुपया चलेगा पर लॉस पाँच रुपये नहीं चलेगा, राइट।
पाँच रुपए चलेगा,
तो ये एक बहुत बड़ा Cognitive biases है which is called loss aversion.
Even even averaging is a part of this bias only, because पाँच रुपए लॉस में तो हमें लगता है हमें और लेना चाहिए रादर देन उसको कट शॉर्ट करने के।
Yes, absolutely correct. पर लोग कहते हैं कि आपका कॉन्फिडेंस अगर फंडामेंटली भी एक पर्टिकुलर स्टॉक पे है तो आपको ऊपर की तरफ एवरेज करना चाहिए, क्योंकि आपकी स्टोरी जो आपने जो जिसे हम नैरेटिव कहते हैं जो कहा था, ये उसका कंफर्मेशन है कि वो सही है, राइट है।
सही बात है,
तो आप एक सौ से एक सौ दस हुआ, क्यों हुआ? क्योंकि उसकी अर्निंग्स बढ़ी।
करेक्ट,
तो आपको ऊपर की तरफ करना चाहिए एवरेज, लेकिन हम ऊपर की तरफ एवरेज नहीं कर पाते, हम नीचे की तरफ एवरेज करते हैं कि मेरा लॉस कम हो जाए, मेरा एवरेज कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कम हो जाए। तो ये एक फैलेसी है, हमको लॉस से बहुत ज़्यादा नहीं घबराना है दोस्तों, हमको लॉस भी लाइफ में लेना सीखना चाहिए और जितना नुकसान हो रहा है ना उससे उतने डरने की बात नहीं है।
Perfect. The next bias we are uh, going to cover is the recency bias. What does this cover? जो भी आज की डेट में करंट अफेयर्स में सबसे ज़्यादा टॉप ऑफ द माइंड होता है, we all get attracted by that. आज अगर हमें लगा राम मंदिर लॉन्च हो रहा है, शुरुआत हुआ है, so we all will probably move towards कि हमें ट्रैवल स्टॉक्स ले लेने चाहिए, करेक्ट।
हम्म।
आज हमें लगता है कि आरबीआई का रेट कट आने वाला है, तो we all will move towards कि हमें फाइनेंशियल स्टॉक्स ले लेने चाहिए। How to maintain that balance? It should not be like this कि जो आज चल रहा है वो ही सही है।
हम्म।
There could be a possibility कि there is a saying कि people do sell, buy on rumour and sell on news, correct? Because there are जो smart people in the market who probably are buying when there is no news, when there is no uh, certainty about it, they are planning for it, they are betting on the odds, mm.
True,
and when things are actually happening, now this is the right time to book their profit. So I'm not saying हमें हमेशा ऐसा करना है, but again इस बायस को भी तोड़ना चाहिए हमें। It should not be like this, जो सामने है वही सही है, जो हो रहा है सिर्फ वही दुनिया है, उसके बाहर भी एक दुनिया है।
एकदम वो भी है। और हम क्या होता है ना, जो रिसेंट इंसिडेंट होते हैं ना उनको बहुत हाई वेटेज दे देते हैं, बहुत हाई वेटेज। फॉर एग्जांपल जैसे आपने अयोध्या का कहा तो कुछ लोग कह रहे हैं ये ये होटल स्टॉक्स ले लो बिकॉज वो वहाँ होटल बनाएंगे। अब एक, एक चीज़ समझें आप कि उनके पोर्टफोलियो में अगर हंड्रेड होटल्स हैं और एक और होटल ऐड कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि उनका प्रॉफिट वहाँ से कोई बहुत बड़ा जंप होने वाला है, राइट।
Correct.
लेकिन सडनली ये यूफोरिया कि आज ना अयोध्या वाला हो रहा है, एक महीने बाद कोई उसकी बात नहीं कर रहा, लेकिन ये हमें देखना पड़ेगा कि ये रिसेंसी से हमें बचना है, नहीं तो कई बार बहुत बड़े लॉस होते हैं।
Hmm.
र्यूमर की वजह से स्टॉक प्राइस मूव अप की, आप खरीद लिए और वहाँ से वो दो चार दिन बाद रिसेंसी नहीं रही, उसकी वजह से स्टॉक वापस नीचे आ गया।
Correct.
तो ये Recency bias से हमें बचना है, ठीक है, क्योंकि इतना नॉइज होता है ना, इतना मीडिया कवरेज मिलता है, तो आपको लगता है मैं कुछ फोमो, वो भी एक बायस है, फियर ऑफ मिसिंग आउट, आप उससे बचने के लिए recency bias में कूद पड़ते हैं और आपका नुकसान हो जाता है।
Correct. Correct. Correct.
तो इससे आपको बचना है, राइट।
Perfect.
फ्रेंड्स, इसके साथ हम पहुँच गए हैं लास्ट बायस पे, विच इज़ gambler's fallacy. तो पुनीत, gambler's fallacy कहते हैं हम सबके अंदर ना एक गैम्बलर है, जुआरी है, राइट, जो हमें ऐसे रिस्क लेने पे मजबूर करता है जिसे हमें लगता है कि बॉस इससे ना सीधा मेरा एक का दस होने वाला है, ठीक है।
Hmm.
तो हम अनरीजनेबल रिस्क लेते हैं जो कि गैम्बलिंग में होता है, राइट। हमें ये समझना पड़ेगा कि हम शेयर बाजार को एक, एक उस नज़रिए से देखें ही ना। मेरे बहुत सारे मित्र हैं जो कहते हैं कि यार मैं फिर शेयर बाजार में आऊँगा क्यों, मुझे अगर दस बारह पंद्रह परसेंट करना होगा, मुझे तो चाहिए चालीस परसेंट तीस परसेंट, मुझे दो साल में एक साल में पैसे डबल होने चाहिए। कुछ तो कहते हैं छः महीने में पैसे डबल होने चाहिए, <laughs> ठीक है। तो आप सोचो ये कितनी बड़ी फैलेसी है, छः महीने में पैसे डबल आप सोच रहे हो, किसी ने नहीं कही। थोड़े बहुत पीरियड के लिए तो हो सकता है बहुत लोगों ने किए हों, लेकिन ओवर अ लॉन्ग पीरियड किसी ने नहीं किए।
Sure.
और जैसा कि हम बार बार कहते हैं, you don't have to play short term games. If you play short term games you will be a short term player only, आप लॉन्ग टर्म तक सर्वाइव ही नहीं कर पाओगे।
Correct.
तो लॉन्ग टर्म गेम खेलना है ना, तो आपको gambler's fallacy से बाहर निकलना है, अनरीजनेबल रिस्क नहीं लेनी है, ठीक है, वो सौदे नहीं करने हैं जिसमें आपकी समझ ही ना हो, राइट।
Correct.
अनरीजनेबल प्रॉफिट की एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी है। लेकिन क्या होता है, हम सब में जुआरी है, हम कहीं ना कहीं कभी ना कभी सोचते हैं ये दाव ले लेते हैं, बॉस लगा तो लगा, नहीं तो कोई बात नहीं, जाएँगे थोड़े ही पैसे जाएँगे जाएँगे। लेकिन ना ये बहुत अच्छे थॉट प्रोसेस नहीं है। एंड एनीवेज, अच्छा बुरा जो भी है, ये हमारे अंदर की एक बायस है, एक फैलेसी है जिसे हमें समझना है।
Correct. Correct.
तो इसके साथ I think आज इसे right, so we we are almost done.
We can finish it up.
Biases और बहुत सारे हैं और हमें ये समझना पड़ेगा कि हम जो भी कुछ कर रहे हैं, हमारे जो भी विचार है, जो भी थॉट प्रोसेसेस हैं, राइट, उनमें कहीं कोई ऐसा ब्लाइंड स्पॉट तो नहीं है। आज आपने जब ये आठ नौ बायसेस देखे तो आपको समझ आया होगा, हाँ यार ये तो मैं भी करता हूँ, राइट, ये मुझे भी आ रहा है और आपको भी आया होगा कहीं ना कहीं पुनीत, ठीक है, और हमारे दोस्तों को भी आया होगा कि यार ये सब तो हम सब करते हैं, ये तो हमारे साथ होता ही है, और ना सिर्फ investing में, सभी चीज़ों में होता है। तो फ्रेंड्स, अपने आप को और खोजें। I think ना personal finance is more personal than finance, जो कि हम हमेशा कहते हैं, और खोजें खुद को, ये बायसेस कितने हैं आपके अंदर और आप कितने कंट्रोल कर सकते हैं।
तो अगर आपको पसंद आया होगा वीडियो तो हम ऐसे और वीडियो बनाएंगे जो बायसेस के ऊपर और इन डेप्थ होंगे।
Perfect, perfect. Thanks a ton दोस्तों.
So
Please keep tuning to the uh, channel and please do like, subscribe and share your feedbacks.
absolutely. So see you next time. Thank you so much. Take care.